Hello friends, KSR academy Commerce Institute के youtube Channel पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सर अगर कोई पर्सन Loan के लिए अप्लाई करता है, Loan के लिए एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की नीड होती है, वो होता है सर Income Tax Return। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है, यानी कि सर आपका कोई बिजनेस है, तो उसके लिए Income Tax Return कंपलसरी होता है। अगर किसी पर्सन ने Income Tax Return अभी तक file ही नहीं किया, तो क्या वो तीन साल के रिटर्न एक साथ file कर दे तो क्या उसका Loan हो जाएगा, यानी कि ये Income Tax Return से वैलिड प्रूफ के रूप में माने जाएंगे या नहीं माने जाएंगे, ये आज हम इस वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस करते हैं। अगर सर आपने देखा होगा कि अगर किसी भी Loan के लिए आप अप्लाई करते हो तो प्रीवियस थ्री years के रिटर्न्स मांगते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम आज Loan के लिए अप्लाई करते हैं तो प्रीवियस ईयर 2021, 21, 22 और 22, 23 फाइनेंशियल ईयर के रिटर्न्स आपके वहां पर मांगे जाते हैं, यानी कि 20, 21, 21, 22, 22, 23 के आप रिटर्न ले आइए। लेकिन सर किसी पर्सन ने अभी तक कोई भी रिटर्न file नहीं किया, यानी कि उसके पास में सर रिटर्न ही नहीं है, तो सर उसका Loan नहीं होगा। अब वो जाता है किसी ऐसे पर्सन के पास में कि जो रिटर्न file करता हो। अब उसको बोलता है कि सर मुझे Loan लेना है, क्या मेरे रिटर्न file हो जाएंगे? तो नॉर्मली पहले रिटर्न्स file नहीं होते थे, लेकिन अब एक नया ऑप्शन आ गया जिसका हम बात करते हैं Updated Returns। Updated Returns अगर आप प्रीवियस तीन साल के अगर आपने रिटर्न्स file नहीं किए हुए, प्रीवियस तीन साल के रिटर्न्स अगर आपने file नहीं किए हुए तो आप एक साथ उसको file कर सकते हैं। ये ऑप्शंस है, लेकिन ये ऑप्शंस के थ्रू अगर आप एक साथ तीन रिटर्न्स file कर लेते हो तो ये बैंक वैलिड करती है कि नहीं करती वो हम देखते हैं। अब बात करते हैं सर फॉर एग्जांपल 21 22 और 21 22 के ये दो रिटर्न्स आपने एक साथ file कर दिए। क्या कर दिए सर आपने ये एक साथ file कर दिए, यानी कि 20 21 और 21 22 के रिटर्न आपने एक साथ file कर दिए। इसके बीच में कोई भी टाइम पीरियड का गैप नहीं है, एक दिन का गैप है, तो ये रिटर्न सर आपके इनवैलिड माने जाएंगे। चाहे आपने रिटर्न्स तो file किए हैं लेकिन बैंक इसको वैलिड नहीं मानेगी। इसलिए नहीं मानेगी क्योंकि सर ये जो रिटर्न्स आपने file किए हुए हैं ये आपने सिर्फ Loan पर्पज से file किए हुए हैं। बैंक क्या चाहती है कि सर आप नॉर्मली रिटर्न्स file कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं अपनी इनकम के आधार पर, लेकिन आपने यहां पर सिर्फ दो दिन है, एक ही दिन के अंदर आपने दो रिटर्न्स दो साल के file कर दिए। तो जब भी आप कोई भी Income Tax Return file करें दोनों साल के बीच में, जैसे फॉर एग्जांपल 21 22 या 22 23 के बीच में आपको सर छह महीने का मिनिमम गैप होना चाहिए, सिक्स मंथ का मिनिमम गैप होना चाहिए, तब आपका रिटर्न्स वैलिड होता है। फॉर एग्जाम्पल आज अगर कोई पर्सन Loan के लिए अप्लाई करता है तो उसके लिए नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होती है 22 23 Income Tax Return आपको कंपलसरी जरूरत होती है, क्योंकि ये जो अभी फाइनेंशियल गया उसकी बात कर रहे हैं। उसकी जो लास्ट डेट थी सर 31/12/2023 थी, अब ये टाइम भी आपका चला गया, अब आप ये रिटर्न्स Updated Returns के थ्रू फाइल कर सकते हैं, आईटीआर यू के थ्रू आप इस रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। लेकिन आपने प्रीवियस में भी कोई रिटर्न्स फाइल नहीं किया, तो अभी आप क्या कर सकते हैं, दो ऑप्शन है आपके पास में। आप 21-22 और 22-23 इन दो साल के रिटर्न्स आप एक साथ फाइल कर दें, 21-22 और 22-23 के रिटर्न आप एक साथ फाइल कर दें। यहां पर 20-21 का रिटर्न अगर आप फाइल करोगे तो सर कोई भी काम नहीं आएगा, इसलिए आप अपने उस पर्सन को बता दें कि ये रिटर्न अगर आप फाइल भी करवा लेंगे तो भी कोई काम नहीं आने वाला है। तो 21 22 22 23 के रिटर्न्स आप अपडेटेड आईटीआर के थ्रू फाइल कर लें। और अभी जो फाइनेंशियल ईयर 23-24 जो चल रहा है उसके रिटर्न 31 जुलाई 2024 तक जो फाइल होंगे, 31 जुलाई 2024 तक जो फाइल होंगे फाइनेंशियल ईयर 23-24 के, जो कि ये ओरिजिनल रिटर्न्स होंगे। क्या होंगे सर? ये ओरिजिनल रिटर्न्स फाइल होंगे। तो आपके पास में नॉर्मली 22-23 और 23-24 के बीच में 5 मंथ का गैप हो जाएगा, क्योंकि आप अभी फरवरी चल रही है, फरवरी मंथ में अगर आप रिटर्न फाइल कर लोगे तो ये रिटर्न्स आप दूसरा रिटर्न्स 22, 20, 23, 24 फाइनेंशियल ईयर का रिटर्न्स आप 31 जुलाई 2024 में फाइल करोगे, यानी कि आने वाले जुलाई में, तो तब आपके गैप 5 महीनों का गैप हो जाएगा। तो यहां पर अगर आप 5 मंथ्स का भी गैप होगा तो ये रिटर्न्स आपके वैलिड रिटर्न्स माने जाएंगे, आपका Loan हो जाएगा। लेकिन अगर आप यूं सोच रहे हैं कि सर मैं अभी 21, 22, 22, 23 और 23, 24 के रिटर्न फाइल कर लूं, सॉरी 20 21, 21 22, 22 23 के रिटर्न्स फाइल कर दूं और तीनों साल के रिटर्न्स मैं वहां पर बैंक में दे दूं और मेरा Loan हो जाएगा, तो सर ऐसा नहीं होगा। ये चीज आप ध्यान रखें। कोई भी रिटर्न्स आप किसी भी ईयर्स के रिटर्न फाइल करें, दोनों रिटर्न्स के बीच में नॉर्मली दो छह महीनों का गैप होना चाहिए और 2 साल के रिटर्न्स वैलिड माने जाते हैं सर। अगर 3 साल के रिटर्न है तो इट्स ओके, अगर 3 साल के रिटर्न आपके पास में नहीं है तो 2 साल के रिटर्न्स भी आपके लिए सर सफिशियंट होते हैं अगर आपने प्रॉपर तरीके से रिटर्न फाइल किए हो तो। और 6 महीने का जो बैंक स्टेटमेंट है वो बैंक स्टेटमेंट्स आप वहां पर प्रोवाइड कर दें तो आपके Loan होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर आप 3 साल के रिटर्न्स जैसे 20 21, 21 22 और 22 23 के रिटर्न अगर आप एक साथ फाइल करोगे तो सर ये रिटर्न्स आपके इनवैलिड हो गए, आपका पैसा जो 20 21 <coughs> को जो रिटर्न फाइल करवाने में गया वो पैसा आपका वेस्ट चला जाएगा सर, कोई भी मतलब नहीं है। लेकिन अगर आप टैक्स प्रोफेशनल हो, अगर आप ये चाहते हो कि सर मेरे को तो क्लाइंट से मतलब है, मेरे को तो सामने वाली पार्टी से मतलब नहीं कि उसके काम आएंगे या नहीं आएंगे, तो आपको ऐसा नहीं करना है। आपको सामने वाले के बारे में भी सोचना है कि उसके काम आएंगे या नहीं आएंगे। अगर उसके काम नहीं आएंगे और आपने फाइल कर दिया और बैंक ने बोला कि सर ये आपके काम नहीं आएंगे, तो सामने वाला पर्सन सर आपसे नाराज हो जाएगा कि उनको बताता बताना तो चाहिए था कि सर ये रिटर्न आपके काम नहीं आएंगे, आप फाइल मत करवाओ। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो जब भी आप कोई भी Updated Returns file करें, पहले आप चेक कर लें कि Updated Returns file की जरूरत आपको क्यों पड़ रही है।
और अगर Loan के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप file कर रहे हैं तो सर ये आप ध्यान सोच समझ कर file करें कि ये आपके काम आएंगे या नहीं आएंगे। तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट Video में हम फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए thank you so much.